नमस्कार विद्यार्थियों, आपको इस वीडियो में हिंदी पार्ट थर्ड का लेक्चर सहित पूरा स्पष्टीकरण का वीडियो दिखाएँगे और बताएँगे। और ध्यान से वीडियो पर फोकस करिए, ज़रूर समझ में आएगा।
पहला क्वेश्चन, जो परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हुआ हो उसे अनुत्तीर्ण कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन, जिसका निवारण न किया जा सके या जिसे करना आवश्यक हो उसे अनिवार्य कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन, जो नियमानुसार न हो उसे अनियमित कहते हैं। चौथा क्वेश्चन, बरस या बरसात बिल्कुल न हो उसे अनावृष्टि कहते हैं। पांचवा क्वेश्चन, पलक को झपकाए बिना उसे हम अनिमेष या निमेष कहते हैं। छठवां क्वेश्चन, जिस स्त्री की आंखें मछली के समान हो उसे मीनाक्षी कहते हैं। सातवां क्वेश्चन, अनुसरण करने योग्य उसे अनुसरणीय कहते हैं। आठवां क्वेश्चन, भूमि का पुत्र उसे भौम या मंगल कहते हैं। नौवां क्वेश्चन, जिसका भाषा द्वारा वर्णन किया जा सके उसे अवर्णनीय कहते हैं। दसवां क्वेश्चन, विदेशा में रहने वाला उसे प्रवासी कहते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन, जिसका पुनः जन्म हुआ हो उसे पुनर्जन्म कहते हैं। बारहवां क्वेश्चन, इंद्रियों की पहुंच से बाहर उसे अंतर्दृत कहते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, जो श्रेष्ठ गुणों से युक्त न हो उसे अनार्य कहते हैं। चौदहवां क्वेश्चन, सीमा का अनुचित उल्लंघन उसे अतिक्रमण कहते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन, जो कभी न आया हो उसे अनागत कहते हैं। सोलहवां क्वेश्चन, किसी कार्य के बदले में की जाने वाली आशा उसे प्रत्याशा कहते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन, अनुकरण करने वाले योग्य उसे अनुकरणीय कहते हैं। अठारहवां क्वेश्चन, जिसकी आंखें मगर जैसी हो उसे मगराक्ष कहते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन, वह सिद्धांत जो हर वस्तु को नश्वर मानता हो उसे अनित्यवादी कहते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन, जो ढका हुआ ना हो उसे अनावृत कहते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, जो सबके मन की बात जानता हो उसे अंतर्योमी कहते हैं या अंतर्यामी भी कहते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन, जो तर्क से परे हो उसे अर्थ अर्थज्ञ या अर्थधन अक्य कहते हैं, उसे अर्थज्ञ कहते हैं। तेईसवां नंबर क्वेश्चन, प्राचीन इतिहास का ज्ञाता उसे पुरातत्ववेत्ता कहते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन, मानुष के पुरुषार्थ द्वारा रचा गया उसे पौरुषेय कहते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, जिसे बुलाया न गया हो उसे अनाहुत कहते हैं। Thanks for watching.